जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस शाम के सात बज रहे हैं और मैं रोज़ की तरह आ चुकी हूँ किचन में डिनर बनाने के लिए। रात के डिनर का मेन्यू जो होता है लगभग लगभग सेम ही होता है, कोई स्पेशल डे होता है तभी चेंज होता है, अदरवाइज़ डेली का मेन्यू लगभग सेम ही होता है। एक तरफ कुकर में मैंने दाल चढ़ाया है और दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई में सब्ज़ी चढ़ाया है और अभी मुझे चावल बनाना है, रोटी बनाना है, चोखा बनाना है। खाना बनाते बनाते मुझे याद आया कि सरसों तेल के छोटे वाले डब्बे में से सरसों तेल ख़त्म हो चुका है, जो कि मैं डेली यूज करती हूँ सब्ज़ी बनाने के लिए। तो बड़े वाले गैलन में सरसों तेल भरा हुआ था, तो मैंने दोनों छोटे डब्बों में सरसों तेल भर लिया है। और अभी मैं छोटे डब्बों में सरसों तेल भर रही थी ना, तो मुझे एक बात याद आ गई, सोच रही हूँ आप लोगों के साथ शेयर करूँ। थोड़ा इमोशनल भी हो सकती हूँ मैं इस बात को शेयर करते हुए, क्योंकि ये मेरा सेल्फ स्टोरी है। शादी के लगभग पाँच छः दिन हो गए थे, उसके बाद का ही स्टोरी मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। होता क्या है ना कि जब तक हमारी शादी नहीं हुई रहती है ना, तब तक हमें काम करने का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं होता। हर लड़की के साथ यही होता है कि जब तक शादी नहीं हुई रहेगी, जब तक आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आएगी ना, तब तक आपके पास काम करने का कोई एक्सपीरियंस नहीं होगा। कौन सा काम कैसे करना है, चीज़ों को कैसे मैनेज करना है, कुछ भी समझ में नहीं आता। तो जब मैं शादी करके आई थी, पाँच छः दिन हुए थे शादी को, और मैं किचन में खाना बना रही थी, कुछ ऐसा इंसिडेंट, कुछ ऐसा घटना घटा था ना, जो मुझे ज़िंदगी भर शायद याद रहेगी। हुआ क्या था ना, उस टाइम पे मेरे ससुराल में जो हॉर्लिक्स का बड़ा वाला डब्बा होता है ना, एक किलो वाला डब्बा शीशा वाला, उसमें रखा जाता था सरसों का तेल। मेरी सासू माँ रखती होंगी या फिर घर के जो भी फैमिली मेम्बर रखते होंगे, मुझे नहीं पता है, बट शीशा वाला जो डब्बा होता है हॉर्लिक्स वाला, उसी में सरसों तेल रखा जाता था और उसी से यूज किया जाता था। मैं डेली खाना बनाती थी तो मैं यही सोचती रहती थी अपने मन में कि ये जो सरसों तेल का शीशा का डब्बा में रखा हुआ है सरसों तेल, ये शायद किसी दिन मेरे हाथ से छूट जाएगा और पक्का गिर जाएगा। इसी बात का डर मुझे हमेशा लगा रहता था जब भी खाना बनाने किचन में आती थी तो। और जिस बात का डर आपको हमेशा लगा रहेगा ना, वो बात होके ही रहेगा। हुआ क्या, एक दिन मैं खाना बना रही थी और सब्ज़ी बनाने के लिए जैसे ही मैं कढ़ाई में सरसों तेल डाली, वैसे ही शीशा वाला जो सरसों तेल का डब्बा था हॉर्लिक्स वाला, वो मेरे हाथ से छूट गया और फर्श पे गिरा और पूरा डब्बा चकनाचूर हो गया। डब्बा तो फूट के टूट के एकदम चकनाचूर हो ही गया, साथ में जो सरसों तेल था ना, वो भी पूरा किचन में फैल गया। अब तो डर के मारे मेरा पूरा हाथ पैर कांपने लगा। एक तो नई जगह ससुराल, ऊपर से आप गलती करोगे तो डर तो लगेगा ही ना। पूरा हाथ पैर कांपने लगा। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं करूँ तो करूँ क्या, किसको बताऊँ। मैं अकेले थी किचन में, कोई भी नहीं था मेरे साथ। मैं सोच रही किसको बताऊँ किसको ना बताऊँ। फिर मैंने ये भी सोचा कि किसी को नहीं बताऊँगी, शायद बताऊँगी तो बहुत ज़्यादा डांट सुनूँगी। तो इस वजह से मेरे मन में बहुत सारी बातें चल रही थी, बट कैसे नहीं बताती। एक ही शीशा का वो सरसों तेल का डब्बा था और वो भी फूट चुका था, ऊपर से सरसों तेल भी पूरा किचन में फैल गया था, तो छुपने वाला तो बात था नहीं। तो फाइनली मुझे जाके अपनी ननद को बताना पड़ा। अभी मैं क्यों हंस रही हूँ, क्योंकि ना दूध वाली आंटी की जो नातिन आती है छोटी सी है मिष्टी, पाँच छः साल की होंगी, वो देखती हैं मुझे कैमरा ऑन करके खाना बनाते हुए, तो पता ही नहीं क्यों मुस्कुराती हैं, सोचती हैं मामी कैमरा ऑन करके खाना क्यों बनाती हैं, बट मैं उनको समझा भी तो नहीं सकती, वो बहुत छोटी हैं अभी। तो मैं अपनी ननद को जाके बताई कि मुझसे सरसों तेल का डब्बा गिर गया, हाथ से छूट गया और पूरा सरसों तेल फैल गया है किचन में और ऊपर से शीशा जो है ना वो भी पूरा फैल गया है। तो अब मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं करूँ तो करूँ क्या। तो फिर मैंने क्या किया, उनके आने से पहले ही ना मैं जल्दी जल्दी से शीशा का जो टुकड़ा सब चारों तरफ फैला हुआ था ना वो अपने हाथों से ही उठाने लगी, डर के मारे हाथ पैर काँप रहे थे ऑलरेडी। और क्या हुआ ना कि शीशा का जो टुकड़ा था वो मेरे उंगलियों में चुभ गया और मेरे सारे उंगली कट गए, ब्लड ब्लड हो गया पूरा। और ये देख के मुझे और भी रोना आने लगा। जैसे तैसे करके मैंने और मेरी ननद ने, हम दोनों ने पूरा टुकड़ों को साफ़ किया और मतलब बहुत सी चीज़ें हुई जो कि <laughs> मैं अभी शायद एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी। खाना मेरा बन चुका है और गर्मी से हालत मेरा ख़राब है, पसीना से मैं लथपथ हो चुकी हूँ। पानी पी रही हूँ क्योंकि बहुत प्यास लग रही है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग बोलते हैं खड़े होकर पानी मत पियो, बट कभी-कभी पी लेती हूँ। ये सौ रुपये का नोट बेबी को मिला है। बेबी अपने दादाजी के साथ डेली जाती हैं वॉक करने के लिए हमारे गली मोहल्ले में। तो एक बगल के अंकल हैं, हमारे पड़ोसी अंकल, उन्होंने ज़बरदस्ती बेबी को दे दिया है कि लो बेटा चॉकलेट खाना। जबकि बेबी के दादाजी ने बताया कि अभी हमारी बेबी सिर्फ दूध पीती है, चॉकलेट वगैरह कुछ भी नहीं खाती है, फिर भी ज़बरदस्ती का अंकल ने पकड़ा दिया है, तो बेबी को लेना पड़ा। तो इसको अभी मुझे रखना है बेबी के खाते में। A very very good morning everyone. तो अभी हो चुकी है नेक्स्ट डे, अगले दिन की सुबह मैं भगवान जी की पूजा कर रही हूँ नहा धो के। कल का व्लॉग मैंने स्टार्ट किया था बट उस ब्लॉग को मैं पूरा नहीं कर पाई, तो उसी ब्लॉग को आगे भी कंटिन्यू कर रही हूँ। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को लगता है कि मैं उल्टे हाथ से पूजा करती हूँ, उल्टे हाथ से भगवान जी की आरती करती हूँ, बट ऐसा नहीं है। सेल्फी कैमरा फ्रंट कैमरा की वजह से आप लोग को ऐसा लगता है। पूजा पाठ करने के बाद मैं आ चुकी हूँ बेबी को मालिश करने के लिए। हमारी बेबी को देखिए कैसे कैमरे में एक टक से आप लोग को देख रही हैं। पहले तो बेबी कैमरा से बहुत ज़्यादा गुस्सा करती थी, बट अब कैमरा में अपने आप को एक टक से देखती हैं। मम्मा क्या कर रहे हो? बेबी अपने दादा दादी के पास ही थी सुबह से ही, क्योंकि मैं सुबह से घर के काम कर रही थी। अभी मुझे फुर्सत मिला है, पूजा पाठ करके आ गई हूँ, तो बेबी को मालिश भी कर दे रही हूँ। और हमारी बेबी को देखिए मालिश करवाते हुए कैसे झुनझुना से खेल रही हैं। पहले तो इनको नहीं समझ में आता कि झुनझुना से मुझे खेलना भी है, बट अब समझ में आने लगा है कि ये झुनझुना है और ये बजता है और इससे मुझे खेलना है। मैं बेबी की मालिश कर रही हूँ, उसके बाद जाकर मैं नाश्ता करूँगी मालिश करने के बाद।
Go, baby, go. Yo, Yo. हाँ।
बुआ का हैप्पी बर्थडे है।
हाँ और मेरा बउआ का भी है। बउआ कल मेरा फाइव मंथ बेबी हो जाएगा।
उसका भी बर्थडे है।
ये
कल हो जाएगा फाइव मंथ कंप्लीट फिर मेरी बदमाशियाँ और ज़्यादा होंगी।
हाँ बेबी नहीं अब मैं बढ़ रही हूँ मम्मी। मैं ज़्यादा ग्रो करूँगी ज़्यादा चीज़ पूछूँगी। मेरा बेबी।
किसी किसी दिन हमारी बेबी इतना ज़्यादा परेशान करती है ना, एक मिनट भी मेरे पास से हटने का नाम ही नहीं लेती हैं। अभी मैं बेबी को गोदी में लिए लिए ही अपने लिए नाश्ता निकाल रही हूँ। मालिश करने के बाद मैंने बेबी को फ़ीड करा दिया और मैंने सोचा कि इनके बाबा दादी के पास वापस इनको रख दूँ ताकि मैं नाश्ता कर लूँ, बट ये मेरे पास से हटने का नाम ही नहीं ले रही थी। फिर जैसे तैसे मैंने इनको वापस इनके बाबा दादी के पास रख दिया है और अभी मैं खुद आ गई हूँ नाश्ता करने के लिए। एक्चुअली होता क्या ना कि सुबह में बेबी जगती है तो मैं बेबी को मालिश करती हूँ, उसके बाद फ़ीड कराती हूँ, उसके बाद वापस उनके दादा दादी के पास रखाती हूँ, उसके बाद घर के सारे काम निपटाती हूँ। तो इसमें काफ़ी लेट हो जाता है और फिर मैं काम निपटा के बेबी के पास जाती हूँ ना तो बेबी घबरा जाती है, लगता है कि नहीं फिर से मम्मी भाग जाएगी, तो इस वजह से वो मुझे छोड़ना ही नहीं चाहती है। बट जैसे तैसे मैंने उनको वापस उनके बाबा दादी के पास रख के नाश्ता कर लिया है और अभी मैं चाय बना रही हूँ, क्योंकि मेरे ससुराल में चाय पीना सबको बहुत ज़्यादा पसंद है, सब लोग बहुत ज़्यादा चाय पीते हैं। तो अभी मैं सबके लिए चाय छान के जा रही हूँ दे देने के लिए। और मैंने ना अपने लिए दूध निकाला है, मैं डेली दूध पीती हूँ, सुबह में भी और शाम में भी, ताकि मैं बेबी को अच्छे से फीड करा सकूँ। मैं अपने मायके में थी तो बहुत ज़्यादा दूध पीती थी क्योंकि वहाँ पे घर का दूध था, बट यहाँ पे भी मैंने दूध पीना नहीं छोड़ा है, भले ही ख़रीदा के आता है तब भी। और सारा काम ख़त्म होने के बाद, नाश्ता करने के बाद, दूध पीने के बाद मैं सोची कि चलो कपड़े डाल देती हूँ। बाथरूम में मैंने बहुत सारे कपड़े धोए थे अपने और बेबी के, तो वो सारे कपड़े मुझे आंगन में डालना था और बेबी के पापा के और बुआ के कपड़े मशीन में धुले थे। तो मैं आंगन में आई अभी कपड़े डालने के लिए, तो मैंने देखा कि बेबी की बुआ ने हमारे कपड़े भी, मतलब मेरे और बेबी के कपड़े भी आंगन में डाल दी हैं और वो अपने भैया की यानी मेरे हस्बैंड की और अपने कपड़े भी आंगन में डाल दिए हैं। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि चलो मेरा एक काम तो बेबी की बुआ ने कर दिया, तो मुझे थोड़ा आराम मिल गया। रो रही थी आप दादी के पास? दादाजी के पास रो रही थी आप? हम्म? आपको मम्मा को पछाना होता बेटा, मम्मा को पछाना होता है। हाँ, पंखा नहीं चल रहा है, पंखा चालू कर दे, पंखा चालू कर दें। एक पंखा चालू करती हूँ, दूसरा वाला पंखा ऑफ रहता है, तो बेबी देखती है वो पंखा चल रहा है, ये क्यों नहीं चल रहा है, ये भी चलेगा, चला रही हूँ। बेबी की दादी मिक्सी में मसाला पीस रही है क्योंकि बेबी की मम्मी मिक्सी नहीं चलाती, इसीलिए। हम्म।
तो गाइज़ अभी शाम के लगभग साढ़े पाँच छः बज रहे हैं और अभी मैं बेबी को रेडी कर रही हूँ। क्यों? क्योंकि हमारी बेबी की बुआ की फ्रेंड आ रही है बेबी की बुआ से मिलने के लिए, क्योंकि आज हमारी बेबी की बुआ का बर्थडे है। I know कि ये वाला व्लॉग बहुत ज़्यादा लेट जा रहा है, बट क्या करूँ, एडिट करने का बिल्कुल भी मौका नहीं लगा, इसी वजह से लेट जा रहा है ये वाला व्लॉग। बेबी को मैंने रेडी कर दिया है और अब मैं खुद ही रेडी हो रही हूँ। वैसे तो बेबी की बुआ ने बोला था कि उतना ज़्यादा मतलब वो नहीं है, जो उनकी फ्रेंड आ रही हैं उतना ज़्यादा जजमेंटल नहीं है। अगर आप रेडी नहीं भी होगे, बेबी को रेडी नहीं भी करोगे तब भी चलेगा नॉर्मल ड्रेस में भी, बट मैंने सोचा कि पता नहीं क्या सोचेंगी उनके फ्रेंड, तो इसीलिए मैंने बेबी को और ख़ुद को रेडी किया। बट हमारी बेबी को मैंने जो ड्रेस पहनाया ना, पहनाते पहनाते बेबी ने सुसु कर दिया। यही होता है, मैचिंग का ड्रेस पहनाओ इनको और ये सुसु कर देती है तुरंत। तो गाइस अभी शाम के सात बज रहे हैं और मैं किचन में आ चुकी हूँ रोज़ की तरह डिनर बनाने के लिए। और बेबी की बुआ की फ्रेंड I हुई थी, बेबी की बुआ से मिली, हम लोग से भी मिली, बेबी से भी बहुत सारी बातें की और उसके बाद वो चली गई अपने घर। मैंने उनका वीडियो नहीं लिया क्योंकि ज़बरदस्ती का हम किसी को भी अपने व्लॉग में ऐड नहीं कर सकते ना। वैसे मैंने उनसे पूछा ही नहीं, शायद वो मना भी करती या फिर नहीं भी करती।
देखिए भैया, आपकी बेटी छोड़ नहीं रही है, भूख लग गई तो काम सब कुछ नहीं होता। इसका हम बाद में कीजिएगा, आधा मिनट इसको खिलाओ। और भूख लग गया तो तब हम आए थे। इधर वीडियो चल रहा है। देखिए वीवर लोग आपका हम ये कर देते हैं। शंका जी हम लोग भी किचन में आते हैं। देख लीजिए श्रीलंका भी आई है है ना? ना किसी दे दो वीवर लोग को कर दो। लव you बोल दो।
मैं अभी डिनर बना ही रही थी, तब तक बेबी हमारे बीच में ही रोने लगी। तो बेबी की दादी आई हुई थी अभी मुझे बोलने के लिए कि बेबी रो रही है, आके पहले बेबी को फ़ीड करा दो, उसके बाद फिर से अपना खाना बनाना, फिर से काम करना। तो मैं अभी गई हुई थी, बेबी को मैंने फ़ीड करा दिया है और वापस से उनको उनके बाबा दादी के पास रख दिया है। और अभी मैं फिर से आ चुकी हूँ किचन में, क्योंकि अभी बहुत सारे काम बाकी थे, जैसे कि ये बर्तन मांजना। आधा बर्तन ना मैं खाना बनाते टाइम ही मांज लेती हूँ, क्योंकि ना फिर सब लोग डिनर कर लेते हैं तो बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं, सबका डिनर किया हुआ बर्तन और खाना बनाते टाइम का जो बर्तन होता है बहुत सारा। तो इसी वजह से मैं क्या करती हूँ, आधा आधा करके दो बार में मांज लेती हूँ, एक बार पहले खाना बनाते टाइम ही और एक बार सबके डिनर करने के बाद। तो अभी हम लोग फिर से रेडी हो चुके हैं, एक ही दिन में हम लोग तीन तीन बार रेडी हो गए, मैं और हमारी बेबी तीन तीन बार रेडी हुए। सुबह से दूसरा ड्रेस पहने थे, फिर बेबी की बुआ की फ्रेंड I तो दूसरा ड्रेस पहने हम लोग, और अभी बेबी की बुआ का बर्थडे बना रहे हैं हम लोग तो फिर तीसरा ड्रेस पहने हम लोग। तो एक ही दिन में तीन तीन ड्रेस पहने हम लोग। और ये बेबी का बुआ का बर्थडे का जो व्लॉग है वो तो आप लोगों ने देख लिया है, सात तारीख का ही ये व्लॉग है। बेबी को देखिए कैसे केक को देख रही है एक टक से। अभी हमारी बेबी इतनी छोटी है कि केक खा भी नहीं सकती। आज का ये जो व्लॉग है अभी पे एंड कर रही हूँ, मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।